आज मैं आपको एस कैनल्स की उस साइड से ले जा रहा हूँ जहाँ हम पहले नहीं गए, क्योंकि एस फोर में एक फीमेल आई है परसों रात को। इसको यामिनी जी ने इसके बारे में कॉल किया था। ये बहुत ज़्यादा डरी हुई है। इसको दराज से किसी ने दो तीन बारी मारा है, इसकी पैर की मसल बुरी तरह कट गई है और डॉक्टर अंकित छुट्टी पे हैं, वो बताएंगे आके कि इसका पैर एम्प्यूटेट होगा या क्या होगा। मतलब एक्सीडेंट वगैरह तो चलो समझ में आ जाते हैं कि बदकिस्मती है, पर ह्यूमन क्रुएलिटी वाले केसेस जो है ना, मतलब थोड़ा दिल उनसे टूट सा जाता है। खैर, on a more positive side, Billo की सर्जरी बिल्कुल सक्सेसफुल रही है। अब ये एकदम गुलशन ग्रोवर टाइप लग रही है, एक ही आंख है इसकी अनफॉर्चुनेटली। वैसे तो ये आउटडोर कैट थी अब, लेकिन एक आंख के साथ क्योंकि इसका क्योंकि इसका विजन इम्पेयर्ड रहेगा तो हमें इसके लिए घर की तलाश है। जो do you have a home for Billo yet? No.
Not yet.
Okay, तो यदि अगर आप डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में हैं, आप बिल्लो को अडॉप्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ आ भी सकते हैं कभी भी साढ़े नौ से बारह के बीच में, शनिवार के अलावा, या आप हमें ईमेल करिएगा। रोहित की रिकवरी एकदम बढ़िया से चल रही है और इसका जो ज़ख्म है काफ़ी हद तक ठीक हो गया है। और मतलब ये अच्छी बात भी है, पर दुख की बात यह है कि जैसे ही ये ठीक हो जाएगा ये जाएगा। अब ठीक होके जाने की बात करें तो पिंकू हील होके रिलीज़ हो गया, आपको याद होगा वो पीछे रेजिडेंट एरिया में था, और डीजल जो है वो भी हील होके रिलीज़ हो गया है। इनफैक्ट काफ़ी टाइम से मैंने आपको अमूल और डार्क चॉकलेट से नहीं मिलवाया। अमूल बिल्कुल ठीक है, डार्क चॉकलेट तो डार्क चॉकलेट की भी इंजरी बिल्कुल ठीक है। तो अब हमें समझ नहीं आ रहा ये माँ बेटे को इकट्ठे रिलीज़ करें या क्या करें, या इन्हें थोड़े टाइम तक रखें ताकि डार्क चॉकलेट बड़ा हो जाए। वैसे ही अमूल और हनुमान जी का <laughs> थोड़ा सीन सा हो गया है, ये थोड़ा ज़्यादा इकट्ठे समय व्यतीत करते हैं। इस समय तो खैर हनुमान जी जो हैं ये सिंगल सिंह से दोस्ती कर रहे हैं। सिंगल सिंह भी तीन दिन पहले आए हैं। ये बैल है, इसका एक सींग टूटा हुआ है। Do you know where he is from? Can you ask Sahil? And who what's the rescuer's name? Albert Pinto की रिकवरी नॉर्मल चल रही है। एल्बर्ट पिंटो को तो मैंने कहा ही था कि हम अडॉप्ट करेंगे। मैं आपको भोपू का अपडेट देता हूँ। भोपू गई थी सर्जरी के लिए, उन्होंने कहा कि इसकी सर्जरी जो है पॉसिबल नहीं है, कुछ आर्टरीज का कुछ टेक्निकल बताया था, बेसिकली सर्जरी पॉसिबल नहीं है, पर उन्होंने इसकी स्पे भी नहीं करी। अब स्पे, अब मुझे नहीं पता स्पे ना करने का क्या कारण है, पर अब जो इसकी स्पे मतलब स्टरलाइजेशन नहीं करी, उसका मतलब ये है कि हम इसको सड़क पे छोड़ेंगे तो इसका बच्चा पैदा होगा, और अगर बच्चा पैदा हुआ तो वो उसको दूध पिला नहीं पाएगी।
Nitu from
सिंगल सिंह के बारे में नीतू जी ने कॉल किया था शाहपुर से। ये ऐसा क्यों है कि ज़्यादातर रेस्क्यूज जो है लड़कियां कॉल करती हैं, लड़के इतने कंपैशनेट नहीं है क्या? खैर बेटी जी से तो मैं आपको इसलिए मिलवा देता हूँ कि भाई आप कंप्लेन ना करें कि भाई बेटी जी कहाँ है। हे बेटी जी, वैसे तो अब आप हमारी Facebook, Instagram, यूट्यूब स्टोरीज़ पे बेटी जी और मिमी को देखते ही रहते हैं। अच्छा, और ये है पहलवान। वैसे तो पहलवान की सेहत थोड़ी डाउन ही लग रही है, पर हमने आपको बताया था कि इसका हील तो ठीक से हो रहा है, पर क्योंकि इसके टेंडन कट गए हैं तो ये पैर जो है ज़मीन पे नहीं लगा पा रहा। अगर ये रिकवर नहीं होता तो ये भी हमें अडॉप्ट करना पड़ेगा। मुझे लगता है कि जब तक हमारी एक साल में गौशाला खुलेगी तब तक हमारी गौशाला पहले ही भर चुकी होगी। बेगल और ये रहा, ये रहा बेगल, छोटे पैर वाला। Sorry, I always get confuse. Bagel female या छोटे पैर वाली।
Female.
बेगल और रिंकी बहुत ही जल्द शिमला जा रहे हैं। अगले अपडेट में ये लोग नहीं होंगे। मीनी की, मीनी को जो अडॉप्ट कर रहे थे वो पीछे हट गए हैं और मीनी के लिए हमारे पास कोई कंफर्म्ड घर नहीं है। मैं आपको रोली पोली से भी मिलवाता हूँ। रोली पोली के लिए भी हमारे पास कोई कंफर्म घर नहीं है। आ, रिंकी नहीं दिख रही। Is Rinki outside?
Uh, Rinky's inside chewing on a ball.
Okay. Uh, can you open the door for me? Hey Roly Poly. Hey, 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 hey. तो रोली पोली के लिए अभी हमारे पास कोई घर नहीं है। uh, तो अगर आप इसको अडॉप्ट करने में इंटरेस्टेड हैं, आप डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में हैं, तो आप हमें प्लीज़ संपर्क करिएगा। हम दिल्ली भी भेज सकते हैं, खर्चा आपको वहन करना पड़ेगा। मुंबई भी भेज सकते हैं, उसमें भी हम पहले दिल्ली भेजेंगे, वहाँ से पेट फ्लाई के माध्यम से हम भेज सकते हैं। मस्तराम लगभग लगभग हील्ड है और बहुत ही जल्दी इसका जो आ, केज रेस्ट है वो ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद आ, पर्वत और देवदास की जो फिजियो है वो काफ़ी चल रही है अच्छी, और जो चितकबरा है मैं आपको इनसे मिलवा ही देता हूँ, फिर ही बताता हूँ। एक सेकेंड, जो can you open the gate. तो और मैं आपको एक और चीज़ दिखाऊंगा, क्योंकि अब जैसे जैसे सर्दियाँ आ रही हैं ना, तो हम इनके इनके कैनल्स, इनके जो घर हैं उस पर पर्दे लगाने हमने शुरू कर दिए हैं। ये देखिए देवदास तो फुल ऑन भाग रहा है, इसका प्लस्तर निकल चुका है। Thanks again आप लोगों ने हुप, ये पैर नीचे की जो, why is he not taking
He's been in a cast for a couple months, so right now it's just because His muscles have gotten a little weaker.
load on?
Um,
मुझे नहीं पता कि आपने ज़ोर से सुना होगा या नहीं, आ, पर इसकी मसल्स जो हैं थोड़ी वीक हैं इस समय, क्योंकि इतने टाइम तक कास्ट में था, तो जैसे जैसे फिजियो होगी तो इसकी जो पैरों में शक्ति है दोबारा वापस आ जाएगी। हे पिंकी बहुत बेहतर दिख रहा है। हे पिंकी, देखिए पिंकी के सारे फर आ गई है लगभग। अब तो थोड़े टाइम बाद लोग पूछेंगे कि इसको हम पिंकी कहते ही क्यों थे। I don't know him.
she's a spay.
Okay, ये जो है ये स्पे केस है, हम स्टरलाइज करते हैं। मैंने आपको पहले ही बताया था कि स्टरलाइज करना मतलब एक प्रीएम्प्टिव रेस्क्यूज कर लेना, रेस्क्यूज प्रिवेंट करना, क्योंकि ना पपीज होंगे, ना लोग उनके साथ क्रुएल्टी करेंगे, ना गाड़ी के एक्सीडेंट्स में वो मरेंगे।
Improving.
पर्वत देखिए बढ़िया से चल रहा है। और when do you think Parvat's cones gonna come off जो?
Uh, as soon as his wounds heal, um, th- that Ayurvedic spray that was donated has actually really been helping. He's healing much faster, so that's really nice.
मैंने आपको लास्ट अपडेट में बताया था कि नूपुर जी ने हरप्रीत जी से हमारा संपर्क कराया था, उन्होंने एक होम्योपैथिक स्प्रे भेजा था और वो जो स्प्रे है उसकी वजह से जो हीलिंग है काफी बेहतर हो रही है। Have you started using spray on the other animals then?
Uh, not yet.
We should, because I have a lot of it. Okay, और चितकबरा की जो हड्डी है, ओह सॉरी, चितकबरा और गुब्बारा दोनों एक जैसे ही दिखते हैं।
Gubara. Oh, I forgot.
गुब्बारा जो है, गुब्बारा की स्किन जो है बिल्कुल ठीक हो गई है। ये कौन इसलिए because neutered.
Because of the neuter. And there's one more good news about Gubara is that he is now officially adopted.
गुब्बारा अडॉप्ट हो गया कहां पे?
Canada.
ओह, गुब्बारा जा रहा है कनाडा, और इसका पूरा जो खर्चा है वो इनके अडॉप्टर ही वहन कर रहे हैं। तो अब हम ये कह रहे हैं कि डोमेस्टिक अडॉप्शन में हम 50% कवर करेंगे, इंटरनेशनल अडॉप्शन में पूरा खर्चा उन लोगों को उठाना पड़ेगा जो इन्हें अडॉप्ट कर रहे हैं। और बड़ी अच्छी बात है कि कई लोग जो है इनकी मदद करने के लिए पैसा खर्च करना चाहते हैं, ना कि अपना स्टेटस दिखाने के लिए, ना कि ब्रीडर्स को सपोर्ट करने के लिए, बदतमीज। एनीवे, और चितकबरा की जो हड्डी है वो हील हो रही है, ये आपको दिख रहा होगा। जस्ट बैंडेज जो और is it plaster?
It's a plating, actually, a orthopedic surgery.
हाँ, because इसकी जो सर्जरी हुई थी इसकी प्लेट डली थी पालमपुर में, इसलिए बैंडेजिंग हो रखी है। हाँ, इसका जो पैटर्न है उससे ऐसा लगता है इसके परमानेंट मत्थे पे बल हैं। खैर, we gonna go to the calf area. मैं आपको बाकी जो अपने काफ्स हैं उनसे मिलवाता हूँ। उससे पहले जो हमारे परिवार में एक जो नई सदस्य की एडिशन हुई है, मैं आपको उनसे भी मिलवाता हूँ। सॉरी, ये ना ट्विन गेट्स की वजह से बड़ी समस्या रहती है आने जाने में।
पर ये जो ट्विन डोर्स हैं, अगर आप कोई रेस्क्यू प्लान कर रहे हैं तो they are very important. It can be the difference between life and death. Oh by the way, ये जो डब्बे हैं इसमें हमारे जार्स आ रखे हैं। जार्स में हम स्कोबी बनाते हैं और कंबूचा बनाते हैं। मैं तो अक्सर लोगों को यही कहता हूँ कि वो उनको ना स्कोबी की ज़रूरत है, वो अपनी कंबूचा कंबूचा से ही बना सकते हैं, पर फिर भी लोग इंसिस्ट करते हैं स्कोबी खरीदने पे, तो हम इसलिए स्कोबी बना के बेच रहे हैं। आ, यहाँ पे शिवानी जो है दिवाली का जो एक ऑर्डर आया हुआ है उसकी शुरू करें हैं, क्योंकि कई लोग जो हैं दिवाली का जो गिफ्ट है peepal farm प्रोडक्ट्स का देते हैं। आ, शिवानी ये आ, किन्होंने ऑर्डर किया है?
ये अभी हमें अंकिता का जो शादी का ऑर्डर है ना, हम उसको क्या कर रहे हैं कि पैक कर रहे हैं उसके ऑर्डर्स को, और ये जो रिसाइकल्ड पेपर है उसके बने हुए बैग्स हैं, तो हमने इसको थोड़ा सा पेंट किया है, स्टैम्प किया है, और अब इसको हम एम्ब्रॉयडरी कर रहे हैं बैग्स को लॉक करने के लिए।
Right on. हे सुजल, सुजल अब तू वॉलंटियर कर रहा है हर हफ्ते? बाय the way farm से हमारे ये आखिरी कद्दू उतरा है, I hope.
Your phone's in flight mode, so I can't help you with that.
या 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 ये सलोनी है, सलोनी ने हमें मुंबई से ज्वाइन किया। सलोनी अपनी इंट्रोडक्शन खुद ही देंगी, हिंदी इंग्लिश दोनों ही बड़ा अच्छा बोलती हैं।
अरे अच्छा, thank you. Uh, मेरा नाम सलोनी है और मैं बॉम्बे से हूँ और मैंने peepal farm हाल ही में ज्वाइन किया है प्रोडक्ट्स डिपार्टमेंट में एंड uh, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ यहाँ होने के लिए। सो नमस्ते एवरीबॉडी।
<laughs> मेरा पीछे छोड़ो। <laughs> ओके, अब मैं आपको काफ्स पे ले जाता हूँ एज प्रॉमिस। हे अजय जी ने भी तो एक ऑर्डर दिया है शिवानी दिवाली का, सॉरी। अच्छा, तो अजय जी के ऑर्डर के लिए कुकीज बन रहे हैं। कुकीज हमारा एक स्टैंडर्ड प्रोडक्ट तो नहीं है, अ, जो जस्ट अ सेकेंड, तो कुकीज हमारा स्टैंडर्ड प्रोडक्ट तो नहीं है, पर अब हम दिवाली के लिए ये ट्राई कर रहे हैं और मुझे ये काफ़ी सैंपल करने को मिल रहे हैं। वैसे तो मैं शुगर अवॉइड करता हूँ, पर कुकीज़ के केस में एक मैं थोड़ी एक्सेप्शन में कर लेता हूँ। ओके, मैं आपको सबसे मिलवा दूं। ये पीछे तो जो बदतमीज घूम रहा है मुर्गा, ये मटको है। ये अब मुझे तो कुछ नहीं कहता, लेकिन ये बछड़ों पे थोड़ा रोप डालता है। लट्टू, लट्टू काफी हद तक हील्ड ही है। लट्टू बहुत ही जल्द वापस सिद्धबाड़ी चला जाएगा। आ, मतलब मेरे को ये कहते हुए इतना दुख सा होता है, पर मैं क्या करूं। अब जैसे देखिए, जैसे चेस है, चेस पूरी तरह हील्ड है, लेकिन अब हम इसे रिलीज नहीं कर पा रहे। हमने कोई डिसीजन मेक नहीं किया कि क्या करना है। टोफू, टोफू बेबी, ये टोफू है। टोफू को वैसे मैं बहुत पसंद हूँ, पर मुझसे ज़्यादा पसंद इसको भूसा है। जो can you come in?
Scared of the chicken.
मुन्ना जो है कुछ भी नहीं कह रहा चिकन। मुन्ना मुन्ना थोड़ा उदास रहता है। मुन्ना की कहानी तो आपको पता है कि इसकी माँ को कोई किडनैप करके ले गया था। आ, मैंने आपको कहा था कि शायद किडनैप किया और शायद एक्सीडेंट हुआ हो, पर बाद में यही पता लगा था वो वहाँ पे एक गिरोह सा है या या लोग हैं वो उठा के ले जाते हैं सिद्धबाड़ी में, क्योंकि पहले सीता भी आई थी उसके साथ भी यही हुआ था, एक और बछड़ा था उसके साथ भी यही हुआ था, और मुन्ना के साथ मुन्ना के साथ भी यही है। मोरिंगा की रिकवरी नॉर्मली चल रही है, कुछ कह नहीं सकते कब तक ये ठीक होगी। और आ, दीपक जी अपना गोभी की गेंद से खेल रहे हैं। ये देवयानी है, देवयानी भी लिम्प करके चलती है। आ, मेरे देवयानी बछड़ा तो नहीं कह सकते, इजंट देवयानी तो she is not a calf, why she here?
She's young. She's like a older calf, young cow.
Kind of teenager है ये देवयानी।
Yeah.
तो ये थोड़ा लड़ती है, सींग वींग मारने की कोशिश करती है, सींग है तो नहीं इसके। And the other black one is that's Deepak Devyani. I don't know his और her name, you don't know that either. ये जब काले वाले हैं ना, सॉरी, इनका नाम जो है भाई आ, बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो खैर बाकी आ, एक जो गुड न्यूज़ है वो ये है कि जो हमारा बाहर वाला रेजिडेंट काउ शेड है, अब उसमें सिर्फ रेजिडेंट्स ही रहे हैं और कोई भी रिकवरी वाले केसेस नहीं है, तो थोड़ा ज़्यादा मैनेजेबल हो गया है। मैं आपको फार्म का थोड़ा सा दिखा देता हूँ, फिर हम ये अपडेट बंद करते हैं। आ, फार्म में क्या हो रहा है कि अब देखिए, जैसे हमने साफ़ करनी शुरू कर दी हैं पहले वाले बेड, ये जो सारी तोरियां हैं ये थोड़ी सूख चुकी हैं, ये इतनी भी नहीं सूखी कि इनका हम झावा निकाल लें, पर आ, इतनी सूख गई हैं कि खा नहीं सकते, तो ये कट कट के गाय को चली जाती हैं। ये बेड अभी साफ़ होने बाकी हैं। जो बेड साफ़ हो गए हैं, आ ये रही सूखी हुई तोरी, इसमें पूरा झावा निकल आता है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, अब इसका ये छिलका पूरा उतार देंगे तो अंदर बीज भी निकल आएंगे और झावा भी। तो अगर आप किसानी में हैं तो ये थोड़े आइडियाज़ आप भी लीजिए, थोड़ी एक एक्स्ट्रा इनकम हो जाती है भाई। कुछ तोरियां जो है झावा बना के बेच दिया, बीज बेच दिए। हम क्या करते हैं, देखिए सारे बेड पे अब इस समय चावल का जो भूसा है, पराल कहते हैं जिसको, वो बिल्कुल अवेलेबल है गांव में, तो हम पूरे बेड को इससे ढक रहे हैं। अब जब हमने पौधे लगाने हैं, इसमें हाथ से थोड़ी सी पराल हटाई और यहाँ पे लगा दिया, ज़मीन में नमी भी बरकरार रहती है और जंगली पौधे भी दब जाते हैं, नए भी नहीं उगते, और फिर बाद में ये सड़ के खाद बन जाती है।
यहाँ पे दिलवर भैया काम कर ही रहे हैं। बाय द वे हमने, आपने देखा होगा बीच बीच में हमने शहतूत के पेड़ लगा रखे हैं। ये बहुत काम आते हैं क्योंकि खाद के लिए बहुत सॉरी खाद के लिए नहीं, क्या कह रहा हूँ मैं चारे के लिए ये बहुत काम आते हैं जब आ, हमारे पास और कुछ नहीं होता। ये लगा मोरिंगा का पेड़, ये आप भी मोरिंगा का पेड़ लगा सकते हैं। इसके जो पत्ते हैं अगर आप घर में उपयोग करना चाहते हैं रोज़ दाल में डालिए, ये पौष्टिक रहते हैं, इसमें प्रोटीन, विटामिन सब कुछ है। और अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं तो सुखा के बेचिए। दिलवर भैया आप क्या कर रहे हो? अच्छा, दिलवर भैया लगा रहे हैं लहसुन। ये जो लहसुन की सारी तुरियां हैं, हमारा अपना बीज है। अच्छा, जो हमारा बड़ा बड़ा लहसुन होता है ना, ये वो हमने उसको बीज के लिए बचा रखा है। इस समय लगा रहे हैं। ये नीचे, ये वाली साइड जो है ये नीचे जाती है, ये वाली साइड है, यहाँ से हरे पत्ते निकलते हैं। इसको हर एक कुछ हफ्तों में आप काट के अपना सूप में डालिए, सब्जी में डालिए, और फिर बाद में अप्रैल मई तक तो लहसुन भी हम पुट ले, आ, निकाल लेते हैं। चलो भी अप्रैल मई में निकाल लेते हैं ना अपन। ये जो हमारा सारा बेड है, ये लगी है भावड़ी, जिसे कहते हैं बेजिल। यहाँ पे हमारे जो दो दो वैरायटीज़ हैं, एक जेनोवीज बेजिल लगा है और एक दूसरी वैरायटी है जिसका मैं नाम भूल रहा हूँ। मैं आपको बेजिल की एक बात बताऊँ कि ये देखिए, अभी जैसे इसका फूल निकलना शुरू हो गया है ना, तो मैं क्या करूँगा, इसको पिंच कर दूंगा। इससे क्या है कि जो पौधा है अपनी जो सारी एनर्जी है पत्तों में लगाएगा, ना कि बीज में। तो और हमारे को जो है पत्ते ही हार्वेस्ट करके सुखा के बेचने होते हैं। भाबड़ी बेजिल उगाना सबसे आसान है। और यहाँ पे ये शरारती बिल्ली रवीना की सारा दिन यहीं घूमती रहती है। इसका नाम है Chakli. Now Chakli was Chakli
Was Goti, now Chakli.
was Goti now Chakli. तो खैर आप भी भाबड़ी उगा सकते हैं। देखिए इस समय कोविड की वजह से अनएम्प्लॉयमेंट और बढ़ ही रही है, बढ़ेगी। तो ये सब चीज़ें हैं, बीज बेचिए, हर्ब्स सुखा के बेचिए और झावा बना के बेचिए। कुछ कुछ बहुत सारी चीज़ें हैं। घर में कंबूचा बना के आप बेच सकते हैं, टोफू बना के आसपास सप्लाई कर सकते हैं। छोटी मोटी छोटी मोटी चीज़ें शुरू करिए, आप खुद भी पैसा कमा पाएंगे, औरों को भी रोजगार दे पाएंगे। दौलत राम जी हाय कह दो। ओ बाय कहना था दौलत राम जी, बाय कह दो।